फ्रेंड्स, मैं हूं संजना और आज मैं आप लोग को खीर बनाने का बहुत ही आसान इजी तरीका बताऊंगी जो आप लोग को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। बहुत ही आसान और इजी रेसिपी है। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू कर लेते हैं। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पहले हमने यहाँ पे दो कटोरी चावल लिया है, आप लोग देख सकते हैं। इस चावल को हमने थोड़ा सा मिक्सी जार में ग्राइंड कर लिया है, आप लोग देख सकते हैं। ये मोटा वाला चावल है, तो आप दोनों में से किसी भी चावल से आप खीर बना सकते हैं। तो आज मैं ये चावल से मैं आप लोग को खीर बनाना सिखाऊंगी। बहुत ही आसान तरीका है, आप लोग देख सकते हैं। इसको थोड़ा सा आप मिक्सी जार में ग्राइंड कर लीजिएगा, बस दरदरा इसको करना है, ज़्यादा इसको नहीं पीसना है। तो चलिए अब रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे बाउल लिया है। यहाँ पे क्या करेंगे हम कि जितना भी हमने चावल को रखा था उसको ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब यहाँ पे क्या करेंगे, दो कटोरी हम यहाँ पे पानी ऐड कर लेंगे। इसको बढ़िया से मसल करके हाथों से धो लेंगे रगड़ रगड़ के, जो इसका पानी अच्छी तरीके से साफ़ हो जाए, मतलब कि इसका जो मैल है बढ़िया से साफ़ हो जाए। तो आप लोग देख सकते हैं मैंने यहाँ पे धो लिया है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी डाल के इसको कुछ देर के लिए ऐसे ही, कम से कम एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे पानी ऐड कर लिया, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे दो बड़े गिलास हम यहाँ पे दूध ऐड कर लेंगे। तो मैंने गाय का दूध लिया है, तो आप यहाँ पे चाहे तो भैंस का भी दूध ले सकते हैं। तो मैंने सारे दूध को कढ़ाई में ऐड कर लिया। अब इसको क्या करेंगे, कुछ देर के लिए उबलने देंगे। कम से कम बीस से पंद्रह मिनट के लिए दूध को उबाल आने देंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दूध में उबाल अच्छी तरीके से आने लगा है। क्या करना है फ्रेंड्स कि बढ़िया से दूध को खौला लेना है कि जो हमने पानी डाला था वो थोड़ा सा जल जाए। अब यहाँ पे क्या करेंगे, थोड़ा सा दूध निकाल लेंगे। अब इसमें क्या करेंगे, हम थोड़ा सा केसर डाल के इसको घोल लेंगे। अब इसको इसी तरीके से दूध को पकने देंगे कम से कम दो से तीन मिनट के लिए बढ़िया से, और बीच बीच में इसको चलाते रहिएगा ताकि दूध जो है गिरे नहीं, नहीं तो दूध गिर जाएगा, इसलिए आप इसको बीच बीच में चलाते रहिएगा कलछल की मदद से। तो आप लोग देख सकते हैं बढ़िया से दूध में उबाल आने लगा है और हमारा जो दूध है बढ़िया से खौलने लगा है। तो चलिए अब चलते हैं यहाँ पे धुल लेते हैं। तो मैंने पहले से चावल को धुल के रखा था, आप लोग देख सकते हैं। अब बढ़िया से जो हमारा चावल है फूल गया, आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए अब इसको बर्तन में निकाल लेते हैं। तो मैं यहाँ पे एक कटोरी में इसको निकाल के रख लेती हूँ। इसी तरीके से इसको आप छान भी ले सकते हैं। तो मैंने इसको निकाल लिया, आप लोग देख सकते हो फ्रेंड्स, इसी तरीके से निकाल लीजिएगा। आप क्या करेंगे कि दूध में हम चावल को ऐड कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे चावल को दूध में ऐड कर लेती हूँ, क्योंकि हमने दूध को बढ़िया से खौला लेना है। अब यहाँ पे सारा चावल को हमने दूध में ऐड कर लिया। अब क्या करेंगे, इसको कलछल की मदद से चलाते रहेंगे, नहीं तो इसमें गुठलियाँ पड़ जाती हैं, तो इसलिए आप इसको बराबर चलाते रहिएगा बीच बीच में। इसी तरीके से आप इसे धीमी आंच पे बढ़िया से पका लीजिएगा, आप लोग देख सकते हो। तो बीच बीच में इसको ऐसे ही चलाते रहना है ताकि जो चावल है ना गुठली ना बने चावल की। तो आप लोग देख सकते हैं बढ़िया से इसमें उबाल आने लगा है। इसी तरीके से इसको उबलने देना है। अब हमने जो केसर को घोल के रखा था उसको दूध में ऐड कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे दूध में ऐड कर लिया, आप लोग देख सकते हो। अब इसको भी चला के बढ़िया से क्या करना है ना कि पका लेना है, चावल को बढ़िया से पकाना है और धीमी आंच पे पकाना है, ज़्यादा तेज़ आंच मत करिएगा, दूध जल जाएगा और चावल पक भी नहीं पाएगा। तो इसलिए आप इसको क्या करिएगा कि बढ़िया से इसको पकाइएगा धीमी आंच पे। तो आप लोग देख सकते हैं, आप चाहे तो इसको ढक के भी पका सकते हैं, आप चाहे तो कढ़ाई की जगह पे कोई और भी बर्तन ले सकते हैं। अब यहाँ पे क्या करेंगे, हम थोड़ा सा तेज़पत्ता ऐड कर लेंगे। इससे क्या होता है ना, जो खीर का टेस्ट आता है बहुत ही बढ़िया आता है। अगर आप लोग को पसंद ना हो तो स्किप कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे फ्रेंड्स कि इलायची कूट के हमने रखा था उसको भी हमने यहाँ पे ऐड कर लिया है। आप चाहे तो पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अब इसको चला लेना है बढ़िया से और इसको क्या करना है, कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए खौलने देना है। यहाँ पे थोड़ा सा मैंने लौंग भी ऐड कर लिया है।
अगर आपको ये भी ना पसंद हो तो स्किप कर सकते हैं। तो आप लोग देख सकते हो इसे बीच बीच में चलाते रहिएगा। तो देखिए बढ़िया से उबाल आने लगा हमारी खीर में। इसी तरीके से इसको पकने दीजिएगा और बहुत ही बढ़िया खुशबू भी आ रही है खीर से। तो इसको बीच बीच में ऐसे ही चलाते रहना है। तो देख सकते हैं चावल को बीच में आप चेक भी कर सकते हैं कि पका है कि नहीं, क्योंकि हमने चावल को बारीक पीसा है इसलिए बहुत ही जल्दी चावल हमारा जो पक जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसको पकने में। तो देख सकते हो आप इसको मैं चला रही हूँ और पहले से ज़्यादा जो दूध है गाढ़ा होता जा रहा है। इसी तरीके से आराम आराम से हमें खीर को पकाना है, ज़्यादा जल्दीबाजी नहीं करना है। अब जो साइड साइड से दूध लग गया ना उसको क्या करेंगे, थोड़ा सा खरच लेंगे कलछल की मदद से। अब इसको इसी तरीके से पकने देना है और आराम से इसको पकाना है, जैसे चाय बनाते हैं सेम उसी तरीके से। <laughs> बस इसमें जल्दबाजी नहीं करना है आप लोगों को। तो देख सकते हो बढ़िया से हम लोग का जो दूध है गाढ़ा होने लगा है पहले से ज़्यादा। अब तो अब क्या करेंगे, यहाँ पे चीनी ऐड कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे चीनी ऐड कर लिया है, तो चीनी आप अपने हिसाब से ऐड कर लीजिएगा, जितना आप मीठा खाना चाहते हैं उसके हिसाब से। अब इसको ऐसे चलने देना है कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए, ताकि जो चीनी है बढ़िया से पक जाए दूध के साथ। आप देख सकते हो पहले से हमारी जो खीर है गाढ़ी हो गई है और बीच बीच में इसको कलछल की मदद से मैश कर लीजिएगा चावल को। तो और बीच बीच में चेक भी कर लीजिएगा चावल हमारा बना है कि नहीं, मतलब कि पका है कि नहीं। साइड वाला जो दूध लगा है ना उसको छुड़ा लेते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं बहुत ही रबड़ीदार, बहुत ही गाढ़ी हम लोग की खीर बन के रेडी होगी। और बहुत ही आसान तरीका है। इस तरीके से अगर आप लोग बनाएंगे ना तो घर वाले भी खुश हो जाएंगे और बाहर वाले भी आपकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ करेंगे। तो देख सकते हो कितना बढ़िया हम लोग का खीर का कलर आया है और पहले से जो खीर है ना पहले से बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो गई है, आप लोग देख सकते हो। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हम लोग की रबड़ीदार खीर एकदम से बन के रेडी हो चुकी है, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी बनी है। तब यहाँ पे हम क्या करेंगे, गैस को ऑफ कर देंगे, क्योंकि इससे ज़्यादा हमें यहाँ पे खीर को नहीं पकाना है, नहीं तो बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी, आप लोग देख सकते हो। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, थोड़ा सा हमने कद्दूकस करके नारियल को रखा था, वहाँ पे हम ऐड कर लेंगे। थोड़ा सा किशमिश ऐड कर लेंगे, अगर काजू किशमिश बादाम जो भी हो आपके पास, पिस्ता हो भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। देख सकते हैं इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी बढ़िया हम लोग की खीर बन के रेडी हो चुकी है, एकदम से मलाईदार रबड़ीदार एकदम से बन के गाढ़ी वाली खीर बन के रेडी हो चुकी है, एकदम से रेस्टोरेंट स्टाइल में। इस खीर को खाएंगे ना तो बहुत ही मज़ा आएगा आप लोग को, बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही आसान रेसिपी है, इसको बनाना बहुत ईजी है, कोई भी बना लेगा। तो अगर आज की मेरी रेसिपी आप लोग को पसंद आई तो फ्रेंड्स लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो देख सकते हैं कितना हम लोग की बढ़िया खीर बन के रेडी हो चुकी है। तब तक के लिए बाय बाय।